हाई फेंड्स वेलकम टू एमकेवी स्पेसल टाइक आजूकेशन तो डियर गाईज आज की इस वीडियो में हम इस रो में आए हुए लेटाइस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे अगर आपने भी इस रो में लिक्विट प्रपल्सन सिस्टम सेंटर यानी LPSC में फॉर किया हुआ था और डिपलोमा वाले कैंडिडेट और ITI वाले कैंडिडेट दोनों के लिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना है डियर गाईज जो एक्जाम आपका कंडर्ट कराया जाना है वो पोस्ट पॉंड कर दिया गया है इससे रिलेटेट जानकारी आपको इस तो यहां पर आप देख पा रहे हैं इसरो की ओफीसियल वैब साइट पर हम है लिक्विट प्रपल्सन सिस्टम सेंटर इसरो की ओफीसियल वैब साइट पर जैसे ही आप केरियर सेक्शन में जाएंगे वहां पर देख सकते हैं यहां पर आपको दो सेक्शन देखने को मिलें एडवर्टीजमेंट डिटेल्स में जो एडवर्टीजमेंट LPSC-01-2023 थे उसमें डिपलोमा वाले कैंडिडेट यहाँ पर आबेदन किये हुए थे और LPSC-02-2023 जिसमें ITI वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पर वेकैंसी निकाल कर आई हुई थी तो किन-किन कैंडिडेट का यहाँ पर एक्जाम पोस्ट पॉंड हुआ है आप देख सकते हैं डिपलोमा में जो है टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए सिविल आटो मोबाइल फोटोग्राफिय और मेकैनिकल पोस्ट के लिए जो वेकैंसी निकल कर आई थी उनके एक्जाम 17 शितंबर 2023 को कर आई जाने थे लेकिन वो किस वज़य से पोस्ट पॉंड हो गए इस वज़य को क्लियर तो LPSC के द्वारा नहीं किया गया है लेकिन एक्जाम को पोस्ट पॉंड कर दिया गया है अब बात करेंगे जो टेक्निसियन बी की पोस्ट थी यानि आई टी आई वाले कैंडिडेट की एक्जाम डिट की तो ITI वाले कैंडिडेट और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट दौनों कैंडिड़ेटों की जो लिस्ट है वो यहाँ पर जो एक्जाम है वो पोस्ट पॉंड कर दिया गया है आप देख सकते हैं अगर आपने टेक्निशन भी मेकनेक अर्ट वेलेक्रिकल अग्जाम पोश्ट पॉंड हो गया है तो यहां पर आपके लिए यह बहुत ही इंपोर्टेंट सूचना थी इससे आपको जो है अपडेट मिल चुका है कि आपका एक्जाम पोश्ट पॉंड हो गया है अगर आपके लिए यह सूचना जरूरी थी तो वीडियो को लाइक करें अगर आप अभी भी हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें इसी प्रकार की वीडियो हम अपने चैनल पर अपडेट करते रहते हैं